આજે આપણે વાત કરવા જઈ રહ્યા છીએ મુકેશ અંબાણીના નિવાસસ્થાન મુંબઈમાં આવેલા એન્ટેલિયાની બહાર મળેલી એક કાર અને પછી એના પછી થયેલા ઘટનાક્રમમાં શું શું થઈ રહ્યું છે, શું શું વળાંક આવી રહ્યા છે. महाराष्ट्र सरकार ने मुंबई पुलिस के पुलिस कमिश्नर का ट्रांसफ़र कर दिया है, तो क्या उसका इस केस से कुछ लेना देना है? मुकेश अंबानी के घर के बाहर जो कार मिली और उसके बाद जो जो घटनाक्रम हुआ।
तो अंबानी के घर के बाहर जो एक्सप्लोजिव्स से भरी हुई, एक्सप्लोजिव्स नहीं थे, वो जिलेटिन स्टिक्स थी, उस, वो जो मामला है उसमें एनआईए ने, मतलब नेशनल इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी ने जो सचिन वाजे को अरेस्ट की है और इस केस में जो पुलिस कमिश्नर है परमबीर सिंह, उनका नाम अब तक कहीं नहीं आया है। तो सवाल तो बिल्कुल जायज़ है कि उनको फिर क्यों हटाया गया। तो इसका रीज़न गवर्नमेंट ने तो नहीं दिया है, पर दो तीन रीज़न्स दिख रहे हैं। एक रीज़न है जो अभी अभी कुछ ही देर पहले शिवसेना के लीडर है संजय राउत, उन्होंने ट्वीट किया और कहा कि देखिए अब नई शुरुआत हो गई है, जो पुरानी चीज़ें हैं वो पीछे छोड़ देते हैं और ऐसी छोटी-छोटी चीज़ों से कोई सरकार को फ़र्क नहीं, मतलब सरकार मजबूत है, ऐसा उनका कहने का इरादा है। तो ये गवर्नमेंट बताने की कोशिश कर रही है कि देखिए जो पूरे अब तक जो कंट्रोवर्सी थी उस सबको हम पीछे छोड़ रहे हैं और एक फ्रेश शुरुआत कर रहे हैं। एक ऐसे बंदे को हमने पुलिस कमिश्नर बनाया है जो जो कोई कंट्रोवर्सी में नहीं था और आ, हम एक नई शुरुआत करना चाहते हैं, अब ये सारी चीज़ें भूल जाइए। तो ये बताने की गवर्नमेंट की कोशिश है, नंबर वन। नंबर टू कि जो हमें जानकारी मिल रही है कि मुंबई पुलिस के और भी अफसरों के नाम आ सकते हैं इन्वेस्टिगेशन में, क्योंकि पुलिस की गाड़ी थी, एक पुलिस अफसर था, तो और भी अगर नाम आते हैं तो ये मुंबई पुलिस दल के लिए बहुत बुरी बात होगी। और ऐसे समय पे अगर पुलिस कमिश्नर बने रहते परमबीर सिंह तो और भी ऑपोजिशन का अटैक शार्प रहता। तो वो उनका जो अटैक का जो शार्पनेस है वो कम करने की भी ये कोशिश है। तीसरा ये भी एक रीज़न है कि इसके पीछे पॉलिटिक्स भी है, क्योंकि एनसीपी और कांग्रेस के नेता बहुत दिनों से कह रहे थे कि इनका इस्तीफा ले लेना चाहिए, अदरवाइज हमें बहुत ज़्यादा डैमेज होगा। ऑपोजिशन बहुत अग्रेसिव है। भारतीय जनता पार्टी के जो लीडर है देवेंद्र फडणवीस, वो अभी कुछ ही देर में प्रेस कॉन्फ्रेंस भी लेने वाले हैं और इतना अग्रेसिव हो गया है भाजपा, तो हमको किसी ना किसी को तो मतलब जाना पड़ेगा। तो हम पुलिस कमिश्नर को अगर भेज देंगे तो वो वहीं तक रुक सकता है, नहीं तो फिर वो आगे होम मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर तक भी पहुंच सकते हैं ऑपोजिशन वाले। तो इसलिए ये पॉलिटिकल प्रेशर भी था देवेंद्र उद्धव ठाकरे के ऊपर और इन सारे कारणों की वजह से उनका तबादला किया गया है, उनको ट्रांसफ़र किया गया है।
सचिन वाजे की क्या कहानी है?
सचिन वाजे की बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी है, क्योंकि वो एक ज़माने में एनकाउंटर कॉप के नाम से जाने जाते थे मीडिया में, और फिर उसके बाद में वो एक केस में फंस गए जो कस्टोडियल डेथ का मामला था और फिर उसके बाद में उनको सस्पेंड किया गया था। लेकिन कुछ फिर उसके बाद में वो शिवसेना में भी चले गए थे, वो पॉलिटिक्स ज्वाइन कर ली थी उन्होंने। उनको काफ़ी इंटरेस्ट है हाईटेक चीज़ों में, तो उन्होंने एक अपना ऐप भी शुरू किया था कुछ दिनों पहले मुंबई में। तो ऐसी चीज़ें वो करते रहे। लेकिन जब शिवसेना लेड गवर्नमेंट बनी तो ये काफ़ी अटकलें लगाई जा रही थी कि अब सचिन वाजे वापस आ सकते हैं क्योंकि वो शिवसेना में रह चुके हैं। हालांकि उन्होंने शिवसेना छोड़ दी थी, लेकिन वो शिवसेना के करीबी माने जाते हैं। तो वैसा ही हुआ। कोविड का, कोविड की वजह दी गई कि अब कोविड का मतलब पेंडेमिक हो गया है, लॉकडाउन लग गया है, हमें ज़्यादा पुलिस कर्मियों की ज़रूरत है, तो जिन जिन लोगों को हम वापस ला सकते हैं उनको हम वापस लाएंगे। और सचिन वाजे को वापस लाया गया। उनको सिर्फ वापस ही नहीं लाया गया, तो उनको क्राइम ब्रांच के इंटेलिजेंस यूनिट का चीफ भी बनाया गया, उनको काफ़ी बड़ी जिम्मेदारी दी गई और बहुत सारी बड़ी बड़ी केसेस एक साल में उनके पास दी गई। आपको याद होगा जब अन्वय नाइक केस में रिपब्लिक मीडिया के जो एडिटर ओनर है अर्नब गोस्वामी, उनको अरेस्ट किया गया था, तो वहाँ पे भी सचिन वाजे थे और भी बहुत सारे हाई प्रोफाइल केसेस सचिन वाजे के पास दिए गए थे। तो सचिन वाजे को गवर्नमेंट सिर्फ केसेस दे ही नहीं रही थी, तो गवर्नमेंट उनको डिफेंड भी कर रही थी। सिर्फ गवर्नमेंट नहीं तो सबसे ऊपर जो चीफ मिनिस्टर बैठे हैं उन्होंने कुछ ही दिनों पहले, मतलब लगभग चार या पाँच दिन पहले, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में जब उनसे पूछा गया कि सचिन वाजे को डिसमिस करने की मांग कर रहा है ऑपोजिशन, तो उसके ऊपर चीफ मिनिस्टर ने सिर्फ इतना ही कहा, वो खुले, मतलब वो खुलकर किसी का इतना समर्थन नहीं करते, लेकिन उन्होंने सचिन वाजे का किया और उन्होंने कहा कि वो ओसामा बिन लादेन तो नहीं है, उनके बारे में ऐसे बात करे जैसे वो टेररिस्ट है। तो चीफ मिनिस्टर ने खुलकर सारे लोगों के सामने सचिन वाजे को डिफेंड किया और दो ही तीन ही दिनों के अंदर एनआईए ने उनको अरेस्ट किया और उनके बारे में बहुत सारी चीज़ें अब एनआईए कह रहा है। तो सचिन वाजे कंट्रोवर्शियल पुलिस ऑफिसर है, उनको एक बार सस्पेंड ऑलरेडी किया जा चुका है और अब उनका दूसरी बार सस्पेंशन हुआ है और वो शिवसेना के करीबी है। शिवसेना अभी भी उनको डिफेंड कर रही है। शिवसेना के का जो माउथपीस है सामना, उसमें कुछ परसों ही जो एडिटोरियल लिखा गया था उसमें भी सचिन वाजे को डिफेंड किया गया था। और ऑपोजिशन जो है, भारतीय जनता पार्टी जो है, वो सचिन वाजे के खिलाफ जब सेशन शुरू शुरू था बजट का पिछले सप्ताह, तब से वो सचिन वाजे के खिलाफ बोल रही है। देवेंद्र फडणवीस ने तो इतना भी कहा, जो लीडर ऑफ ऑपोजिशन है, उन्होंने असेंबली में कहा कि सचिन वाजे ने ही मनसुख हिरेन की हत्या की है, ऐसा मनसुख हिरेन की वाइफ का आरोप है। ये उन्होंने फ्लोर ऑफ द हाउस में भी कहा है। तो he has been a very controversial figure.
आशीष जी, ये बताइए कि मनसुख हिरेन का आपने नाम लिया, एक गुजराती शख्स, और पहले ये कहा गया कि जो गाड़ी मुकेश अंबानी के घर के बाहर मिली वो उसके मालिक थे, और बाद में ये आया कि वो उसके मालिक नहीं थे और सचिन वाजे का कुछ कनेक्शन था, तो इस बारे में कुछ हमें समझाएंगे?
ये ये मामला बड़ा कॉम्प्लिकेटेड होता जाता है, पर मैं आसान करने करके बताने की कोशिश करता हूँ। तो जब मुकेश अंबानी के घर के सामने एक कार मिली जिसमें 12 जिलेटिन स्टिक्स थी, तो उसके बाद में आ, सबसे पहला सवाल तो यही आता है कि वो गाड़ी किसकी है। यही सवाल जब पूछा गया होम मिनिस्टर से, अनिल देशमुख से, तो उन्होंने कहा कि ये गाड़ी मनसुख हिरेन की नहीं है। वो मनसुख हिरेन के पास थी लेकिन वो उनकी गाड़ी नहीं है। लेकिन बाद में जो जानकारी आई उससे ये पता चला कि वो गाड़ी मनसुख हिरेन मनसुख हिरेन की है। आ, उस समय पे आ, आ, वो गाड़ी मनसुख हिरेन की है, ये बाद में एस्टेब्लिश हुआ। मनसुख हिरेन के बारे में जिनको पता नहीं होगा उनके उनको बता दें कि मनसुख हिरेन की इंक्वायरी हो रही थी, क्योंकि ऑब्वियसली उनकी गाड़ी में जिलेटिन स्टिक्स पाई गई, तो वो गाड़ी वहाँ तक कैसे पहुँची, ये मुंबई पुलिस की क्राइम ब्रांच उनसे पूछताछ कर रही थी। सचिन वाजे ही इंक्वायरी कर रहे थे, वो इन्वेस्टिगेटिव ऑफिसर थे शुरू में, और उसी इंक्वायरी के दरमियान वो मिसिंग हो गए और फिर बाद में अचानक से उनकी डेड बॉडी थाना के क्रीक में पाई गई। पहले तो ये बताने की कोशिश की गई गवर्नमेंट की तरफ से कि हमें पता नहीं कि ये सुसाइड भी हो सकता है, ये you know हमें पता नहीं, इन्वेस्टिगेशन के बाद ही पता चलेगा। जबकि ऑपोजिशन ये बार बार कह रहा था और मीडिया में भी ये रिपोर्ट्स आई कि उनके हाथ बांधे हुए थे, जब उनकी बॉडी मिली तो उनके हाथ बांधे हुए थे, तो कोई हाथ बांध के तो सुसाइड नहीं करता है। तो ये मनसुख हिरेन की बॉडी पाई गई और फिर अब तक ये नहीं पता चला है कि उनकी हत्या किसने की है। एनआईए ने भी ये नहीं कहा है कि हत्या किसने की है। सचिन वाजे को जो अरेस्ट हुई है वो एक्सप्लोजिव्स रखने के मामले में हुई है। मनसुख हिरेन की हत्या हुई या आत्महत्या हुई, अगर हत्या हुई तो वो किसने की, इन सवालों के जवाब अब तक नहीं मिले हैं। ये मामला अभी भी पुलिस के पास है, सिर्फ एक्सप्लोजिव्स वाला मामला एनआईए के पास है।